और खबर जबलपूर से जहां पर एक आटो की स्कूटी से मामूली टककर पर बेरहमी के ऐसी तस्वीर सामने आई कि कोई भी देखे तो सिहर जाए देखे तस्वीरे स्कूटी चला रहे महिला ने टककर के बाद अपने परिवार वालों को बुला लिया और उसके बाद तो फिर आटो वाली की शामत आ गए उसकी जान पर बनाई, महिला के परिवार वालों ने आटो वालों पर लात घूसों की बरसात कर दी आटो वाला सडक पर गिरा अपनी जान की भीक मांगता रहा ये देखे किस तरह से आटो वाले को घसीटा जा रहा है लात घूसे चल रहे हैं ओटो वाले पर जमीन पर गिर कर वो किसी तरह से अपने जान की भीग माँग रहा है लेकिन उसके बावजूत देखिए किस तरह से लात भरसाय जा रहे हैं, लात घूसे मारे जा रहे हैं इतना ही नहीं बेदम आटो वाले पर लकड़ी के फट्टे तक से प्रहार किया गया ये देखी कितने लकड़ी के फट्टे 20 सड़क पर ले आए गया है लेकिन सड़क पर तमाश बीन महस देखते रहे कोई बचाने इसे नहीं आया पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है और कारवाई कर रही है प्रकरन इस प्रकार का है कि पहले आटो से कुछ महिलाओं का एक्सिडेंट हुआ फिर जो पीडित पक्स है उसने अपने कुछ परीजनों को बलाया उनोंने फिर ऑटो वखती है जो चालक है उसकी बटाई की है ऑटो चालक ने छोगिए अक्सिडेंट किया उसके व्रुथεί एक्सिडेंट का मंगदम कायम है चोगि इनके वरुथ भी एफाइयार हो गई है और जल्दी इनकी गृफतारी की जाएगी और अच्छे से मितलब पूरा जो विदिवत कारवाई होगा इसे के साथ हम रुकेंगे यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक के लिए बने रहे हमार साथ देखते रही आज तक नमस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप अमें उमीद है यह विडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस विडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले